कि गुड़ इवनिंग आईज आप सभी का स्वागत आपके अपने नर्सिंग चेनल सलिष नर्सिंग एकनिव पर और आज की वुडियो काफी इंपोर्टेंट होने वाली है आप सभी अभियारतियों के लिए जिन जिन अभियारतियों का सेलेक्शन हुआ है डोकुमेंट वेरिफिकेशन लिस्ट में नाम आया है नर्सिंग ओफिसर रायस्ता नर्सिंग ओफिसर बढ़ती के अंदर अभी यहां पर आपकी एनम की लिस्ट आनी बागी है जो की मान के चलिए आठ सितमबर तक आपकी लिस्ट यहां पर आ जाईगी प्राप्ट खबर के अनुसार जानकरी के अनुसार तो एनम की जैसे ही लिस्ट आएगी उसको भी हम हमारे टेली राम पर डाल लेंगे फिलाल तो नर्सिंग ओफिसर की आपकी डोकुमेंट वेरिफिकेशन की लिस्ट जाई हो चुकी है लगबग चौदा हजार साड़ह चौदा हजार ब्यारतो को शीफू में जाना है जैपूर के अंदर अपने सभी डोकुमेंट्स लेकर और उनकी फोटो को भी लेकर ठीक है तो डेवी वालों को लिस्ट वालों को जिसका नाम आया है उन सभी कागज लेकर जाना है कौन-कौन से कागज चाहिए विद्वा तलाक इन महिलाओं को क्या सावदनी रखनी है और किस तरह के शपत पत्र चाहिए कोई कमी हो तो केसे शपत पत्र उनको कहां पर बनवाने पड़ेंगे उसके बारे में आपको इस वीडियो में डेटेल से बताने वाला हूँ और वीसी ये तीन जाती है जिनका जो जाती प्रमान पत्र है एक साल से दा पुड़ेगा सिंपल सी बात है प्रकति का निया में जब पोस्ट साड़े आट जारी निकाली तो चाओदा जार सब्सक्राइब निकलना पुड़ेगा ठीक है तो द्यान पूर्वा अपने डोकुमेंट से आपको ले जाने हैं यदि कोई गल्ती करते हो तो सीधा बाहर कर जाओगे फ़री आप यहां पर फिजिकल रहने पिए पकड़ाओं में आ जाएंगे जिन जो फिजिकल हेंडिकेप उनको पहले अपने अपने नाम के आएगे जो होस्पिटल का नाम दिया गया है चाहँ एक तो जय पूर हो सब्सक्राइब कर वाना है सुबस्बादा मेडिकल वालों का और सभी अब्यारतों का एडर्स देख लिए जलाना डूंगी कोलोनी घाट की गुणी जेफूर राजस्तान एजीली मिल लएगा आपको यदि आपको सेलेक्शन हुआ तो आप मुझे पता है यहां पर एडर्स डून लोगो है ना इसमें कोई दिक्कत देल मेरिट है ना कितने मेरिट गई और किस तरह से कितने ब्यारतों सेलेक्शन हुआ आज बात करेंगें पर वेरिफिकेशन के कागज के बारे में तो ओनलाइन आवदन का प्रिंट आउट आपको यहां पर लेके जाना है चले शूरू से बात कर लेते हैं ताकि आपको पूरी किसी तलाग महीनों सेलख्शन हों ह। तो क्या चीए क्या सौधिन असनीं पर बता हो जाहिए यह आपको आपको इस अब पहले शोर्टकट में बता देता हूं यह एक नमबर पर अगर उनलाइन आवदन का डिया है तो सबसे पहले उपर इसको ही रखना है उसके बाद दूसे नमबर पर आपको वाधरगार रखना है उसके नीचे पर उसके नीचे आपको टेंद की माक्षिट रखनी है परमान पत् सबसे नीचे नीचे लगाने है यह त्यर्वे नमबर तक आपको लाज्ट जो है आपका अनुबह परमान पत्र लगाना है बोनस वाला जितने भी हो एक हो दो हो तीन हो लगा देना और चौद्वे पॉइंट पर आपको शपत्पत्र रखना है अपना जो आप शपत्पत्र आपके जने वाले होता है यह वकिल सहाब होते है या या नोटरी करते है तो उनके पास आपको लिखवाना पड़ता है है उसे शपत्पत्र लगाई है कोई दिक्कातो किसी डोक्किमेंट आपके शबबात पत्र लगाई यह को मज़े करिए सिंपल सी बाते कोई दिख्वता लिवात नहीं आने वाली आपके आपको एक साल से आपको पुनाना जो फॉर्मेट होता है वह आपको यहां पर मिल दाएगा यदि आपको चाहिए तो आप हमारे इंस्टाग्राम टेलीग्राम वर्टसप ग्रूप कोच भी ज सेलेक्शन हुआ है डोकुमेंट मेरिफिक्शन में तो यह काफी इंपोर्ट हो जाता है और काफी सेंसिट्व मामला भी हो जाता है कि आप अपने जो डोकुमेंट्स ले जाओ वह एजिली और अच्छी तरह से उनकी क्यार करके ले जाओ एक फाइल ले लेना पांच यह दो सेलेक्शन के लिए तो आपके और फोटो कपी करा हुए उनसे क्या जाएगा कॉनसे डोकुमेंट्स यह जो आपको सामने लिश्ट दिख रही है इसके लावा कुछ नहीं चाहिए कोई दिमाग नहीं लगाना इन में अगर कोई दिक्खत हो तो आप मुझसे कॉन्टेट कर स सकते हो ठीक है पहली बात तो यह गई और दूसी बात यह है इन सभी के आपको ओरिजनल लोकुमेंट्स लेके जाना है और इसी क्रम में उनको जमा के लेके जाना है ओके ओनलाइन आवे दन आधर कार्ड टेंद की माक्षिट जाती मूल यह ना यह मेरे सर्टिफिकेट बच सब्सक्राइब करें निकाल यह पर्वानेट मेरे टो सभी की एक परकिरें यहां पर रहने वाली है और यह चलते हैं शुरू करते हैं वीडियो को दोस्तों मैंने आपस पहले भी बोलाए जिसको चिंता होगी वो पूरी वीडियो देखेगा और जिसको चिंता नहीं होगी कि वो जो है आदे वीडियो में ही इसकी करके चला जाएगा और बठकते रहेगा ना वीडियो पूरी देखोगे तो सभी कुछ चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएगी आप चलेएंगे आप बात करते हैं अपन सबसे पहले ओनलाइन आव दिनका प्रिंट आउट तो यह वही अपना एप्लेकेशन फोरम जो है ले सकते हो डाउनोड कर सकते हो इसली फिरी में करवा लेना या कोई दिक्कत आएगी दूसरा नंबर पर है अपना आधर कार्ड आधर कार्ड भी सबके पास होगा ठीक है इसमें नाम पता एड्रेस जो है साही होना चाहिए आपकी जो डे प्रोटाया चाहिए अब क्या है पुराने अवियारती जो थे जनोंने फिरीक की परिक्षा पास की पेले के जमाने में तो उनके पहले क्या होता था एक थे चोटी सी आपका मार्क शिट और दूसरी एक आती था उनका परमान पत्र जिस पर फोटू लगा होता हो था अब उसके बाद क्या है दो यार में तो इसमें जो है यह की आने लग गई अब मैं उसकी आपको बताऊं परमान पत्र यह आपको किसी के पास नहीं हो तो उसको भी चल जाएगी यह आपका फोटू है तो उसमें दोनों चीज़ा आ जाती है जिसका जिसकी मार्क इसको प्रमान पत्र यह आपकि आपके पास तो इसको पाटि पार्मान पत्र प्तर आपको चाहिए यह सभी ॗोरिजिनल ले जाना और इनकी फोटो कोपी लगे लगे लिए निया और उनसे फोटो कपि पर आपको अपने साइन भी बढ़ने है सबसे बड़ी बात तो यह है ठीक है आप जाती परमान पत्र आपको लेके जाना है अब आपको एक सवाल होगा सब जाती परमान पत्र के बारे में बताए कितना पुराना केस है क्या कुछ यह तो मैं उसको बताऊं अब वीडियो के नहीं पहले आप सभी मूल निवासी ठीक है मूल निवासी परमान पत्र किसका होता है टीएसपी आलो का विशेश मूल निवास मतलब टीएसपी वाले जो टीएसपी वाले होते है उनको विशेश मूल निवास परमान पत्र उनको जारी किया जाता है तो यह उनके लिए हो गया ठीक है और आगे अब औके तो आपको अपना मेरी सेटिफिके लगाना है किसादी हो तो उसको यहां पर मेरी स्टिफिके लगाना है इसके पोड़ेगी हलंकि दिक्कत आती है तो आपको यहां पर सब्सक्राइब आपका काम कर देगा इसलिए जैसे आपने फोरम पर दिया नर्सिंग ओफिसर का आप उसके बाद आपके शादी होती है तो यहापर समस्या आपके आ सकती है लेकिन उसके लिए जो है एफिडेविट शबर पत्र है शबर पत्र पत्र लगाओ और मोच करो सिंपल सी बात है लाइन पत्र चाहिए आप ओन लाइन लगाना है जो उनसा भी जनम बरमान पत्र हो चाहिए ओनलाइन हो जाए ओफ लाइन हो दोनों ही चल लाएंगे लेकिन दो बच्चों से जादा यहापर नहीं होना चीए निटू आपको बाहर निकाल देंगे तीन बच्चों की शर्त बच्चे है तो उसमें से दो बच्चे सही होना चाहिए एक में डिसेबिलिटी है तो वह भी जो है आप मानने रहेंगे यह कुछ नियम से जिसको आपको पढ़ना पढ़गा विध्यप्ति के अंदर यह आयते पूरा कुछ यह अपने विध्यप्ति अच्छे से पढ़ी होग होगी ठीक है जो बिल्कुल जिसको चिंता होगी तो शायद उसने विध्यप्ति पढ़े होगी तो जान करें भी होगी और जिसके तीन बच्चे है तो वह तो पढ़ेगा इसे यार सिंपल सी बात है एक जनवरी फरवरी मार्च अपर माई जून एक जून एक जून 2002 के सब्सक्राइब में आवजन करने वाला व्यारती उत्कष किलाड़ी होने संब्दी प्रमान पत्र यहने आपको खेल का स्रेटिफिकेट लेगा जाना है भई या खेल का स्रेटिफिकेट स्पोर्स का काफी फर्जी पकड़ाओं आएंगे मुझे पता है एक युनिवर्सिट स्पोर्स की खेल की वो कुछ पेसों में जो है इस पोर्स का स्रेटिफिकेट बना कर दे देती है तो एसे लोगों के उपर भी एसी युनिवर्सिटिटी के पर भी अधिकारे के पर भी बच्चों के पर कहयां पर कारेवाई हो सकती है हालंकि छोड़ो यह खतम बात है आटो कमेंट में ही जवाब दे दूर सभी को जो है चीज़े पता चलते सके हैं नवा पॉइंट कोई मतलम नहीं है शायद ही अपनी नर्सिंग ओफिशन में कोई बच्चा हो जो बूत हुर से निक वरके ब्यारती रहा हो ठीक है दसा पॉइंट में देखिए यहां पर आपको सीन हो लगा है तो आपको याच पॉइंट है घ्यारती अपने होती है अपने बनाता जिसमें अपने फोरं बरता जिस पद के लिए Shooting आगे देखिए यहाँ पर आपको थेरुआओ पोट में अनुबबाई परमान फत्र लगाना है भया एकस्परिंस सटिफिकेट बोनस है ठीके सेचार नर्सिंग श्टाफ का जो भी आपके पास हो समेंदा का यो टीवी का यह न तो वह अनुबवा प्रमानपतर लगाना है एक सवाल आपका होगा सार मेरे पास तो चार अनुबवा प्रमानपतर तीन है मान लिए तो कैसे लगा हूँ किस करम में लगा तो भईया नहां प तो वह सब से एन में लगाना है आपको और दो पास्विट साइच के फोटो भी चाहिए हालंकि फोटो आपको चार ले जाने है ताकि इमापर दिक्कत नहीं आए चाहिए कितने ही मांगे कोई दिक्कत अलिवात निये साइच मेडिकल वालोसी 2 मेडिकल में मांग सकते है और 2 डीवी में मांग सकते है चार पास्विट ले जाएए कोई दिक्कत लिवात निये वापस आ जाएंगे वह तो बचके और फोटो को भी करानी है आपको तो उनपर आपके स्वेंगे साइन या पर चाहिए होंगे अब इनके डीटेल में में लेके चलूँगा आपको OBC और यह जाती पर्मान पत्र है उसके अंदर यह देखिए यहापर चोते पुइंट में है आपका जाती पर्मान पत्र तो जाती पर्मान पत्र में दोस्तों एक चिर्में आपको बताता हूँ OBC हुआ EWS हुआ और आपका MBC हुआ तो यह जो तीनों जाती है इनके एक साल से ज़्यादा पर्मान पत्र आपने लगाया था फोरम बढ़ते वक्त तो यह आपको जो है एफी डेविट याने शपत्पत्र की आउश्कता पड़ेगी और वो शपत्पत्र आपको सबसे N में लगाना है और वो शपत्पत्र आपका कहा वनेगा किसी एमित्र वाले से पूछ लेना वह बता देगा आपको आपके जीले में आपको प्रा रास्ता बता देगा हाला कि मैं आपको बता देता हूँ किसी कोट किसी आपके जीले में जो कोट है ठीक है जीला न्याले होता है वह चले जाए किसी वकिल के पास चले जाएए वह आपको बता देगा easy है कोई दिक्कश लिए बात नहीं मैं बताता हूँ आपको एक शपपतर आता है कोई दिक्वतरी बात नहीं तो जेती पर्माहमपत्रर आपको एक साल से ज़्था पुराना हो तो आप बनुएalen ुस के लिए उसको दिक्वांब करना है पुराना भी लेके जाना है पुराना भी लेके जाना है टिक हुआ लिखवा लेका तरह से सभी को जानकरी बना कर देगा जो व्यक्ति आपको शबत पत्र बना कर देगा उसको सब सब्सक्राइब यहां पता रहेगी पता है आपके कपड़ा के बार में सब चीज़ा रहेगी उसी तरह वकील को भी सबी चीज़ें यहां पर पता रहेती है डिटेल में समझा रहा हूं आपको एक एक चीज़ अभीसिका एक साल से पुराना हो तो फॉर्मेट आता है फॉर्मेट आपको चाहिए तो मिल जाएगा दिखकत नहीं आने चाहिए आपको अपास अधिक है तो यहापको यहां पर वेलिड किये गाने तो आपको भाहर निकाल दिकाब लिए जो पर अभ्यारती होते हैं पीएच के इंडिकेट के पीएच जाती के फिजिकल निकर्ट के तो उनका 40 परशनिसादी के आपर होना चाहिए और विद्वा और लास्ट और विद्वा और तलागव बारे में बात कर लेते हैं चले मैं आपको लेकर चलता हूं विग्यप्ति की की अंतिम दिनांग के बाद पुन्वीवा कि लिए जयता है मान लेजो कोई विद्वा मेला है विच्छन मेला है है न तो उसको तो यहां पर वैसे मिलना चाहिए अरक्षन उसका सेलेक्शन भी होना चीए तो कोई विद्वा मेला है उसने फोरम बढ़ दिया नर्सिं उफि थीक है मानीह न्याले में चल रहा है विचाच दीन है लंभी थे पेंडिंग में है कि तलाक शुदा कि मुझे तलाक मिलयें लेकिन तलाक निहीं मिला एसimento को और जएगे गlusive AG कि ही औकम पर सेलक्टि 담 में नकी जो अन्तिम धिनां तब तक उसने ना तो शादी की घर और डू जो विद्वा महिला है उसका जो पती के देथ हुई और प्रेस्ति उसका उसी तरफ लेकर चलता हूं मैं उसी तरफ लएक सेग्ट यह देखिए विद्वार विद्वा यूंट को दृए करता हूं साथ हा पणको दिखाझ डिया जोड़त भ ecos लगाना ही पड़ेगा यह होगया यह देट सटिफिकेट यह तो लगाना पड़ेगा कि जो फोरम बढ़ा है उसकी डेट तक जो है उसने या किसी से शाधी नहीं की इस तरह का और एक आईडी लगानी पड़ेगी यह दिखे भीवा पंडियान पर्मान पत्र या फिर कोई मत लगा था वोटर आइडी पिता की उसके पती की जनादर लगा दे जिसमें साफसाफ जाई ही रहोता हो कि वह विद्वा महिला है जिसके जिसका वह पती था उसकी ही वह पत्नी थी यहना सबूत होना चाहिए सबूत मांग लिए गवर्मेंट सीदिसी बाते और तलाक शुद तो वह भी आपको चाहिए होगा तलाक शुदा महिलाओ के लिए बाकी तो यह देखिए यह मैं आपको दिखाता हूं इसमें लेकर यह पूरा कुछ दिया गया है आप विग्यापती तो पढ़ते हो नहीं और फिर सवाल जवाब करते रहते हो परशान होते फिरते हो इसमें देखिए मैं बताता हूं आपको अब यह देखिए वह यह बड़ी समस्य है पांचा पॉइंट कई सेरी मैला है जिन लोगों ने फोरम मरता ठीक है तो उन्होंने का एक सवाल था कि सर मुझे जाती परमानमत्र पिता के नाम का चीह या फिर पती के नाम का मैं उसका कर देता लिए पिता के नाम और निवास इस्तान के आधर पर ही राजसन राज्य के सक्षम प्रदिदिकारी द्वरा वही प्रारूप में नीमानुसार जारी जाती परमान पत्र यहां पर विस्ता है तो आवेदन पत्र के साथ प्रस्तुत करना आवशक है साफसफ लिखा गया है पि दिखा देता हूं जादी परमान पत्र विस्तत आवेदन के साथ प्रस्तुत करना पड़ेगा अन्याता उसे उस वर्ग का लाफ दे नहीं होगा पती अत्वा पती एवं पिता के संयुक्त नाम जैसे संयुक्त नाम से भी बनावा है किसी का पती का भी है पिता का भी है उस क आर्थिक रूप से कमजोर EWS के आवधको को नियम अनुसार सक्षम प्रतितकारोईदारा ध्यान से सुनना जो EWS के है आर्थिक रूप से कमजोर जो EWS के आवधक है उनको जो है नियम के अनुसार सक्षम प्रतितकारोदारा निर्दारित प्रारूप में इंकम और असेस्ट सर्टिफिकेट प्रतित करना होगा आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के आवधकों को जारी किये गए इंकम और इंकम सर्टिफिकेट की वेधता के संबन्द में सामाजिक नियाय और अधिकारिता विवाक्य परिपत्र दिनांक के अनुसार या विर्दी व अगले साल मार्श तक ठीक है समझ में आया होगी आपको बात पुराना है तो उसका तो कुछ नहीं कर सकते हैं आपको नया बनवाना चाहिए तो यह आपकी लापरवाई है आगे सुन लिजेए इसका उपाई भी एक बार उक्तु इंकम और असेस्ट सर्टिफिकेट जारी ह होने के बाद अगर प्रार्थी आगामी वर्ष में भी आर्तिक रूप से कमज़र वर्ख के लिए निर्दारित मावदंडों के अनुसार पात्र है तो ऐसी इस्तिति में प्रार्थी से सत्यापित सनलंगन शबत्पत्र के आधारपर पूर में जारी इंकम और असेस्ट कि यदि एक साल का तो चलेगा एक साल के लिए मानने रहता है लेकिन आप मान लिजे आप अगले साल भी जो है यह जो है कि शिवनी में आते हो पांतर रखते हो यह आप गरीब हो भी यह ठीक है आर्थी रूप से कमज़र इससे के थे इस तो आपका जो है अधिक्तम तीन सा करना पड़ेगा एक साल के लिए बोल रहा हूं मैं बहुत सारा सवर आयते कि सर मेरा तो एक साल से ज्यादा पुराना हो गया मैं क्या करूँ मुझे बाहर निकाल देंगे क्या निकालेंगे शपाट पत्र जिंदाबाद है मैंने बोला है आपसे 1000 बार शपाट पत्र है बहुत सारी चीज़े से बताए गई है जो आपके लिए आप जानने जरूरी है मैं और आपको बता देता हूं मोटी मोटी यह देखिए आपका जो जाती परमान पत्रे अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती अन्य पिछला वह वी सी एंबी सी वालों का या पी डिव आप देखिए इसमें तीसरा पॉइंट बहुत इंपोर्टेंट है रास्तान राज्य के अन्य पिछला वह या फिर आती पिछला वह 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 जो क्रीमली एर के आवजदक है उनको यहाँ पर आरक्षण का लाब नी है यानि आप जो क्रीमली लेयर के ओते है ओभी सी या फिर आपको समझ में आया होगी यह इसलिए डिटल में समझा रहा हूं यार क्योंकि काफी सारे को दिक्कत होती है ना देखिए नोसी के बारे में बात करते हैं अब यह देखिए यह मेरी स्रेटिफिकेट का आगया दस से पॉइंट में यह देखिए उक्त परी पत्र जारी होने की थिती से पुरु विवाही तब्यारती जिन्होंने विवा पंजियन नहीं कराया है उनके मत दोरा इस शबम पतर आपको प्रस्वित करना पड़ेखाritis में बोल रहाऊं से शबमत्र सभी रामबान का उपाय है डो च्पात पत्र सब का रामबन उपए है और आगे देखिए यह देखिए जनवरी फरवरी मार्च अपरेल मई जून एक जून दो यार दो के अकोडिंग बच्चों की संग्यां यहां पर दो से अधिक नहीं होने चाहिए यदि दो से अधिक भी है तो उसमें भी एक बच्चा आपको disability है निशक्त है तो जो है चल लाएगा लेकिन तीन बच्चे आपके है वह अच्छे खासे है तो आपको यहां पर केंशील कर देगा आपका वेदन बाकि जो आपको अपने डोकमेंट से ले जाओगे वह एकदम अच्छे होने चाहिए यह इसा लिखा गया है ओके ब पॉइंट है यह त्यर्वा पॉइंट पॉलिस वेरिफिक्शन के लिए है चोदवा पॉइंट आपका मेडिकल स्ट्रिफिकेट जो बनेगा ना वह चाहिए और यहां पर आपको पंदुरा पॉइंट आपका जापर किसीच का है यह आपका एनोसी का अब यह चैन उपरांत यह चैन उपरांते देखिए आपका सेलेक्शन हो दाएगा फाइनल में उसके बाद आपको यहां पर जड़त पड़ेगी इसकी पॉलिस वेरिफिक्शन की तो आप अभी अपनाय कर देना क्या पता आपको पोस्टिंग जल्दी मिल जाए वैसे बहुत काम हुआ है इस बार सब्सक्राइब में तो अभी कर रहे हो तो मांसे यहनों से आपको चाहिए नो अब्जेक्शन स्रेटिफिकेट परमान पत्र होता है यह जब आपकी पोस्टिंग होगी तब मांगा जाएगा तीनों चीजिए चलिए आगे बात करते हैं यह तो कुछ खास ही नहीं मैंने आपको इसी वीडियो के नीचे टेलीग्राम गुरूप का लिंक इंस्टेग्राम का लिंक सभी लिंक मिल जाएंगे फेस्बूक का लिंक तो आप जोइन करना फोलो करना अपने बाई को अपना आपका बाई इसी तरह से आपके लिए जानकर लाता रहेगा और भी कोई दिक बनेगी फाइनल के बैसे मंतीमों में कैसे मंती ही